बहुत ही मज़ेदार बहुत ही लेज़ी चिकन मलाई कॉफटा है एक बार तो बनाएं गरवाले आप से रोस फर मैश पर बनवाएंगे आज हम बनाएंगे चिकन मलाई कॉफटा एकडम सॉफ्ट और जूसे आपके कॉफटे बनेंगे और इसकी जो ग्रेवी होगी न बहुत ह इस जो बहुत ही मज़े की होगी तो बहुत असान है रेसिपी लेकिन बहुत ही डिलिशिस रेसिपी बनके रेडी होती है तो इसको ट्राय करना तो बनता है तो चलें फिर मज़ेदार से मलाए कॉफता बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले कॉफ्टे ready कर लेते हैं या पर यह बहुत ही मज़ेदार से चिकन वाला कॉफ़दे बनके रेडी होती हैं वीडियो को इसके मत्कीजी कर एंड तक देखीगा तो यहां पर हमने हरीमिच दीती ही तीन इसको हमने चॉपका लिया था तो आप जाइकी के मुताविक हरइमिज को एड़ कर सकते हैं समर्क दे एक ह्याजाता हैं को शमीता हैं को अब चब्सक्राइब इसको हम ँप्सज़ी आयदा लिगे जोपर में तो तरीकी से जिसको हमारे ये पयास हो गएyd बना लिये था तो जितने आप कुफ्ती बनाना चाहते होसी साफर्सी स्षाप से को ली जेगा इसी देशा निकाल तेसे जोटारे चमच देख़ेके लोट में पारिशा के के मताइब आप से वह से द्लीन करें कटिं के मताबिक और शामिल कर देंगे सफेद मिल्च कुटी हुई एक चोटा चमच अब शामिल कर देंगे लेसन का पाउडर अगर आपके पास बाउडर नहीं तो यह उप्षिनल है बुना हुआ जीरा वह शामिल कर देंगे एक बड़ा चमच अब चोपर को कवर करके अच्छी त सारे मसल लग चुके आप इसको हाथों की में देसे भी मिस कर सकते हैं बाते लिपी थोड़ा सा ओल लगा देंगे ताकि जब हम कुफते बनाएं तो वह किरेक ना हो यहां पर हम थोड़ा से मिक्स्टर लेंगे यानि कि एक बड़ा चमच जो जितने आप कुफते बनाना चा को फ्राय कर लेते हैं तो ऑल कोषे तरह किसे हमने गरम कर लिए ताब मेडियम फ्लम कर देंगे और एक किफता इसमें एड़ करते जाएंगे सारे कुफते हमें medium flame पर fry करना है ताकि अच्छी तरीके से अंदर तक भी पक जाए तो सारे कुफते से हमने add कर दिये इसके हम side change कर देंगे तो एक सी दो मिनट के बास के हम side change कर देंगे इस तरीके से ताकि दोनों side से इस तरीके से golden brown होने लगे तो आप देख सकते हैं इने की सच तरीके से golden brown हो चुके हैं तो इस तरीके से सारे कुफते को हम fry कर लेंगे बहुत ही मज़े के कुफते बनके ready होते हैं अच्छी तरीके से हमने कुफते को fry कर लिया दोनों side से यह बिल्कुल अंदर तक पक चुके हैं अब इनके हम फ्लेम बंद कर देंगे कॉफतों को इस तरीके से प्लेट में रखते जाएंगे तो आप इनको ऐसे भी खा सकते हैं ऐसे भी बहुत ही मज़े के बने हैं तो चले फ्रेंके हम gravy ready कर लेते हैं यहां पर हम वही तेल यूज़ करेंगे जिसमें हमने कॉफतों को फ्राय किया था तो gravy के हिसाब से आप और लीची का और इसमें प्यास शामल कर देंगे तो यहां पर हमने एक बड़ा साइस का प्यास लिया था जिसको हमने slice cut कर लिया था इस तरीके से प्यास को एक मिनट के लिए हम mix करेंगे हरेमिच शामल कर देंगे तो यहां पर हमने चार हरेमिच लेती बड़ी वाली जिसको हमने half cut कर लिया था तो हरेमिच को एट करने के बास में हम काजु एट कर देंगे तो काजु यहां पर हमने 10-15 एट कर देने हैं और इसके हम शामर कर देंगे कद्दू के बीच जो कि हमने one four cup लिए हैं, तो अच्छी तरीकिस इनको इस्टे करेंगे, सोथे करेंगे एक मिनिट के लिए, क्योंकि हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मजे दार से क्रीमी सी ग्रेवी, तो उच्छी तरीकी इसको सोती करने के बास कि हम आज बंद कर देंगे उसको ठंडा होने के लिए रख देंगे जब यह ठंडा हो जाएगा तो उसको हम जो है न ग्रैंडर मैट कर देंगे उसके हम सिमुसी पेस्ट बना लेंगे तो इसके शीजरी के समने पेस्ट बना लिती रखेंगे साइट पर यहां पर हम पेन में शामल करेंगे हाफ कप ओई अब इसमें हम शामल कर देंगे अधरक वो लेसन जिसको हमने कूट लिया था दोबड़े चमच आप इसमें लेसन की पेस्ट भी शामल कर सकते हैं तो अधरक था लेसन की नेगा शामल कर देंगे और सारे ग्रेव समयाड कर देंगे जो हमने मिस्टर कर देंगे और पकाएंगे एक मिनिट के लिए अब उससी जग में जिसमें हमने पेस्टे पनाई तो थोड़ा सा पानी एट करके अच्छी तरीक किसे मिस करके इसमें एट कर देना है तो जितनी आप ग्रेवी रेखना जाते हों उसी ही साफ से पानी को एट किई जीगा अब इसमें साबो तलाल में शामल कर देंगे चोटी वाली अब इसको एक से दो मिनिट के लिए हम पकाएंगे हाई फ्लेंपर एक से दो मिनाट के बास में हम शामल कर देंगे सफेज जीरा आदा चमच जीरा एट कर देंगे और इसमें हम नमक शामल कर देंगे जाके के मुताबबग अब इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से तो आप देख सकते हैं ग्रेवी हमारेडी होने लगी अब इसमें मखन शामल कर देंगे एक बड़ा चमच इससे फिलिवर बहुत ही जबवदस आगा तो यह हमारी मखनी गिरवी बनके रेडी होगी खाली में शामल कर देंगे कुट्टी हुई एक चोटा चमच या फिर जाके के मुताबग इसको बॉयल आने देंगे तो आप देख सकते हैं अच्छ तरीके से इसमें बॉयल आ चुके हैं अब इसमें हम शामल कर देंगे दही जिसको हमने फेंट लिया था एक कप तो सारी दही समेट कर देंगे और इसके मेडियम लोफ लेंप कर देंगे और इसको मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से तो यहां पर हमने अच्छ तरीके से मिक्स कर लिए अधा ही को और गेरेवी को तो अच्छ तरीके से मिक्स करने के बास में हम शामल कर देंगे क्रीम तो यहां पर हम दो बड़े चमर शामल कर देंगे क्रीम का तो इसको अच्छ तरीके से हमने पका लिए मि तो यह मज़ेदार से ग्रेवी रेडी हो चुकी है चिकन मलाई कॉफ्टों की अब इसमें शामल कर देंगे सारे कॉफ्टों जो करके रखे थे अगर इससे स्टेच पर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जाओ कर देजिए का चेनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करते हैं तो यह मज़ेदार से चिकन मलाई कॉफ्टे बहुत ही सौफ्ट और जूसी बनके रेडियो चिके सब करने के लिए तो इसको आप गर्मा गरम सब करें नान रोटी या फिर चावल या फिर चपाती के साथ वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरू बतेगा तो इस मज़े बनते हैं अब कुफ्टों के उपर हम गानिश कर देंगे हेरा दनीय के साथ वहरी में शामल कर देंगे जिसकtu हमने फाइंट कर लिया था तो हरी में चैट करने के बासके हां उपर हम जोईनत जुलियन कट अदर के सीना इस तरीके सेट कर देंगी और भी मज़ेदार से क्री क्रीमी बनाने के लिए इसके उपर हम गार्णिश करेंगे इस तरीके से क्रीम के साथ तो यह रेसिप आपको कैसे लिए कामेट में जरू बताए को इस मज़दा से रेस्प्री को जरू शेर किजीगा फैमिल्ली प्रेंट के साथ और फिर मिलते कि नहीं और बहुत ही मज़दा से रेस्प्री के साथ अपना बहुत सा कारा किगा मुझे मेरी फैमिल्ली को हमेशे की तरह दो में जरू कीजीगा टेक केर बाबाए अलाफेज